मंदिर है या मस्जिद, शिवलिंग है या फुहारा, ये विवाद जो ज्ञानवापी मस्जिद और काशी विश्वनाथ मंदिर के साथ जुड़ा हुआ है, उस पर हम जानेंगे फ़िरोज़ाबाद की जनता की क्या है राय, फ़िरोज़ाबाद की जनता क्या कहती है, क्या कहता है फ़िरोज़ाबाद का मुस्लिम समुदाय और क्या कहते हैं फ़िरोज़ाबाद के हिंदू संगठन और हिंदू समुदाय के लोग। तो जानते हैं, ये सारी चर्चा आज हम करेंगे। हम सभी लोगों से मिलेंगे, हिंदू समुदाय से भी मिलेंगे, मुस्लिम समुदाय से भी मिलेंगे और जानेंगे कि शिवलिंग का रहस्य क्या है।
शिवलिंग नहीं है वो फुब्बारा है।
अच्छा, फुब्बारा ऐसा होता है?
हाँ, ऐसे ही होता है फुब्बारा।
2024 का इलेक्शन आने वाला है, इसलिए उन्होंने ये पहले ही से ये ऊधम मचाना शुरू कर दिया।
हमारे शिव जी भगवान का मंदिर का स्वरूप वहीं पर देना चाहिए, तो स्वाभाविक चीज हमारा मंदिर वहीं बनना चाहिए, मस्जिद बिल्कुल तोड़ी जानी चाहिए।
ये अचानक से नए इतिहासकार कहाँ से आ गए कि जो बता रहे हैं कि ये एक शिवलिंग है?
कैसे?
ये हिंदू मुस्लिम करके ये झगड़ा करा के ये अपने चैन से बैठे होंगे एसी में, ये हम लोग मर रहे होंगे कि तुम हिंदू हो कि हम मुसलमान हैं। ये
इस वक्त पूरे Uttar Pradesh में एक ही बात चर्चा में है कि काशी की ज्ञानवापी मस्जिद के वजूखाने में शिवलिंग है या फुहारा। इस पूरे मामले में याचिकाकर्ता वकील ने अपनी 12 पन्नों की रिपोर्ट भी वाराणसी कोर्ट में पेश की है और इस रिपोर्ट में पूरी तरह दावा किया गया है कि ज्ञानवापी मस्जिद के वजूखाने में शिवलिंग है।
हाँ, जब वो एरिया पूरा भी सील कर दिया गया है और जहाँ पे भगवान का शिवलिंग मिला है वहाँ पे किसी भी तरह का वजू करने का कोई औचित्य ही नहीं बनता है। इसलिए माननीय न्यायालय ने अभी ये आदेश पारित किया है उस वजू खाने के एरिया को सील करने का। और मुझे लगता है कि अब आगे न्यायालय के सामने जब रिपोर्ट पेश होगी तो माननीय न्यायालय इसमें आगे अपना ऑर्डर पास करेगा।
इस रिपोर्ट के बाद वाराणसी कोर्ट ने भी काशी प्रशासन को आदेश दिए हैं कि मस्जिद में 20 लोगों से ज़्यादा को नमाज नहीं पढ़ने दी जानी चाहिए और मस्जिद को चारों तरफ से सुरक्षा प्रदान की जानी चाहिए। इस पूरी सुनवाई के बाद हमने जब फ़िरोज़ाबाद की आवाम से बात की तो उन्होंने क्या कुछ कहा, देखिए ये रिपोर्ट।
जिसकी लाठी उसकी भैंस है, बस ये बात है और कुछ नहीं है ना।
अभी किसकी लाठी है?
अभी सरकार इसी बीजेपी की लाठी है, अब जैसे चाह रहे हैं वैसे कर रहे हैं।
यही मस्जिद तो हर किसी जगह पे बन सकती है, लेकिन जो शिवलिंग निकली है वहाँ पे, तो वह वहाँ शिव जी का मंदिर बनना चाहिए।
धर्म का मतलब ये है, आपके पुराणों में भी लिखा है, कुरान शरीफ में भी लिखा है, चाहे बाइबल उठा लीजिए, कुरान शरीफ में एक लफ्ज़ है, लकुम दीनोकुम वलिया दीन, तुम दूसरे के धर्म की इज्जत करो, हम तुम्हारे धर्म की इज्जत करते हैं।
सरकार हिंदू मुसलमान कर रही है, करना नहीं चाहिए ऐसा।
बाबरी मस्जिद के वो क्या नाम है जी, बनारस की मस्जिद के मथुरा की मस्जिद, इसी में लगे रहेंगे तो दूसरे मुल्क जो है इस पर कब्जा कर लेंगे।
इकबाल ने कहा है, मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, हिंदी है हम वतन है हिंदोस्तां हमारा। अनेकता में एकता के लिए ये देश जाना जाता है। विविध धर्म है यहाँ पर, अनेक अनेक सभ्यताएं हैं और हर जगह थोड़ी थोड़ी दूरी पर यहाँ पर पानी बदलता है और थोड़ी थोड़ी दूर पर वाणी बदलती है। विभिन्न तरीके की विविधताएं होते हुए भी ये देश जो है वो अनेकता में एकता का प्रतीक है और सभी यहाँ पर प्रेम और भाईचारे की भावना यहाँ पर देखने को मिलती है। इन सब के बीच में कई मुद्दे इस तरह के उठते रहते हैं जो कि हिंदू, मुस्लिम या धर्म की नीति या राजनीति को दिखाते हैं। आज हम ये चर्चा करेंगे कि क्या है ज्ञानव्यापी का रहस्य, क्या है शिवलिंग का रहस्य और क्या कहती है फ़िरोज़ाबाद के मुस्लिम समुदाय उस gyanvapi मस्जिद के अंदर मिले हुए शिवलिंग के बारे में। जुड़े रहिए हमारे साथ, KIA news की इस विशेष पेशकश में आपका स्वागत है।
और जब देश में ज़रूरत जिस चीज़ की हो उस पर बात होनी चाहिए थी। आज महंगाई पे बात होनी थी, आज महंगाई पे इंटरव्यू नहीं हो रहे हैं। आज डिबेट होने थे महंगाई पे, उस पर नहीं हो रहे हैं। ये सिर्फ सरकार का 2024 को लेके एक मुद्दा खड़ा करना है। और मस्जिद थी या मंदिर था, इस चीज़ का जो होता है ये एक इतिहासकार बताता है। इतिहासकार पिछले 70 साल से कहाँ थे? ये अचानक से नए इतिहासकार कहाँ से आ गए कि जो बता रहे हैं कि ये एक शिवलिंग है।
कहा जा रहा है कि जो gyanvapi मस्जिद का वज़ू खाना है वहाँ पर शिवलिंग मिला है।
देखिएगा, भारतीय जनता पार्टी का दो ही मसलों पे सत्ता आई है कि जितना ही धर्म के मामले पर हम लाएंगे उतने ही हम राज करेंगे, तो वो हालात पैदा कर रहे हैं। बात होना चाहिए बेरोज़गारी की, तो बेरोज़गारी की बात नहीं हो रही है। बात होना चाहिए शिक्षा की, शिक्षा की बात नहीं हो रही है। बात होना चाहिए कि एक दिन नौकरियां जो बच्चों को लगना चाहिए, जो बच्चे पढ़ लिख गए हैं उनको नौकरी नहीं लग रही है, तो उसको ध्यान बढ़ाने के लिए भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने तो ये काशी में जिस तरह से ये खेल खेल रहे हैं, 2024 का चुनाव की नहीं खेल रहे हैं।
अच्छा,
तो जाहिर की बात है बिल्डिंग बनेगी तो जाहिर की बात है नींव तो रखी जाएगी, नींव के जरिए ही बनेगा। अब जो किसी फुहारा बनता है तो उसमें गोल सा सिस्टम बनाया जाता है और फिर उस पर फुहारा रखा जाता है। अब उस मामले को किस तरह से रूप दे रहे हैं भारतीय जनता पार्टी वाले।
नहीं तो ऐसा तो हमने कभी देखा ही नहीं। ऐसा फुहारा कौन सा होता है जो इस तरीके से गोल गोल और इतना लंबा 12 फुट तक फुहारा चला गया और उसके ऊपर जाकर के ऐसा दिख रहा है?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी का एक है, किसी चीज़ को हाईलाइट करना है, उनको पाना है किसी चीज़ को, तो वो जनता को गुमराह कर कर मीडिया दिखाकर वो
अच्छा, क्या हर वज़ू खाने वजू खाने में इस तरह का फवारा होता है?
नहीं, जो बड़ी बड़ी मस्जिदें होती हैं बहुत से लोग अपने फैशन शो में लगा देते हैं, जिससे खूबसूरती लगे मस्जिद में, खूबसूरती बढ़े, तो उसी आधार में ऐसे ही उन्होंने बनवाया होगा।
वो मतलब हर जगह नहीं होता ये।
हर जगह नहीं होता है। मान लीजिए किसी ने बड़ी मस्जिद है तो वो सुंदरता बढ़ाने के लिए वजू बना दिया, तलैया बना दिया, उसमें फुहारे लगा दिए, उस तरह से बना हुआ है जैसे काशी में बना हुआ और भी मस्जिदों में बने हैं, काफ़ी मस्जिद है हिंदुस्तान के अंदर। लेकिन भारतीय जनता पार्टी का सवाल मैं आपके चैनल से पूछना चाहता हूँ कि धर्म के पीछे क्यों भाग रहे हो, देश के पीछे क्यों नहीं भाग रहे?
10-12 घंटे की वीडियो रिकॉर्डिंग जो है वो आज कोर्ट में पेश की जा रही है और उसमें बताया जा रहा है कि वो वहाँ पर शिवलिंग है।
वो देखिए मैंने क्या कहा, नहीं देखिए जो उन्होंने बताया वो उनका पहले ही पूरा डाटा सेट करा हुआ होता है सब कुछ।
अच्छा, वो वीडियो रिकॉर्डिंग झूठी है?
नहीं, झूठी वूठी कुछ नहीं है, मैं झूठा नहीं कह रहा। वो उनका पहले ही ऑलरेडी सब चीज़ें सेट होती हैं। पॉलिटिकल रूप क्या देना है, कैसे क्या करना है हमको, पहले ही पूरा सारा डाटा सेट हो।
तो मुद्दा क्या है?
मुद्दा क्या पॉलिटिकल है, बस डिफ्रेंसिएशन है और क्या है, और कुछ नहीं है।
जब देश में ज़रूरत जिस चीज़ की हो उस पर बात होनी चाहिए थी। आज महंगाई पे बात होनी थी, आज महंगाई पे इंटरव्यू नहीं हो रहे हैं। आज डिबेट होने थे महंगाई पे, उस पर नहीं हो रहे हैं। ये सिर्फ सरकार का 2024 को लेके एक मुद्दा खड़ा करना है। कभी पुलवामा था, कभी ये था। पुलवामा की जांच रुक गई, हिंदुस्तान के बड़े बड़े आला ऑफिसर पकड़े गए कि जिनके थ्रू यहाँ पे RDX आया, उस पर कोई मुद्दा नहीं उठा, उस पर कोई आगे इंक्वायरी नहीं हुई, सब बंद कर दिए गए। और अगर चल भी रही है इंक्वायरी तो उस पर डिबेट बंद नहीं हो रही। ये सिर्फ 2024 को लेकर एक मुद्दा बनाया गया है। और मस्जिद थी या मंदिर था, इस चीज़ का जो होता है ये एक इतिहासकार बताता है। इतिहासकार पिछले 70 साल से कहाँ थे? ये अचानक से नए इतिहासकार कहाँ से आ गए कि जो बता रहे हैं कि ये एक शिवलिंग है? अगर किसी भी धर्म की कोई चीज़ है तो उसका, मैं इस्लाम धर्म का बताता हूँ कि इस्लाम धर्म में ये है कि आप सबको सम्मान दीजिए। यदि आप किसी धर्म के ऊपर उंगली उठाओगे या उसको पत्थर फेंकोगे तो आपको भी बुरा भला कहेगा। तो सम्मान सबका करना चाहिए। अगर वो मंदिर था और उसके तथ्य मिलते हैं तो मस्जिद नहीं होने चाहिए थी, और अगर कोई तथ्य नहीं है, एक बेसलेस बात है, तो जो इन अफवाहों को उड़ा रहे हैं उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। मेरा ये मत है।
नंदी दिन भर फिरते रहते हैं, जहाँ मुँह करके बैठे जाएंगे वहीं हो जाएंगी शिवलिंग। ऐसा नहीं होता।
क्या बात।
जो सरकार बना रही है अपना।
अच्छा, नहीं है।
ये धार्मिक चीज़ों के मुद्दे क्यों उठ रहे हैं बताओ? सरकार को ये चीज़ सरकार को देखना चाहिए ना, मतलब उठना नहीं चाहिए ना।
अच्छा, क्यों उठ रहे हैं बताइए? हाँ
जब क्यों उठ रहे हैं? मतलब हम हिंदू मुसलमान सब मिलजुल कर रह रहे हैं, सब सबका साथ सबका विकास।
सबका साथ सबका विकास नारे देते चल रही है पार्टी भाजपा,
जब मोदी जी ने कहा था
हाँ, तो कर तो रहे हैं। जो भी नियम लागू होता है सबके लिए होता है।
आते नहीं है, आता पता ही नहीं इंसान
जी
जो भी नियम लागू होता है, सरकार जो भी नियम लागू करती है सबके लिए करती है, बराबर करती है।
सबके लिए, अभी तो मुसलमान ही परेशान हो रहा है, खाली खाली मुसलमान के लिए हो रहा।
बता दो कौन परेशान है मुसलमान के अलावा?
बताओ आप, सब जगह मुसलमान परेशान है, हर जगह पे।
कैसे परेशान है बताइए, परेशानी बताइए अपनी, क्या बताइए।
लाडकी
सभी चीज़ की परेशानी है, रोजगार, बेरोजगार, बेरोजगार आदमी है, साइकिल पे जा रहे हैं।
काम धंधे चल नहीं रहे, रोजगार है नहीं, जीएसटी लागू हो गई है, हर आदमी, हर नागरिक, हर इंसान परेशान है। आज के टाइम में काम धंधे के लिए निकल लिया, 100 रुपये का हो रहा है, 3 दिन काम बंद हो रहा है, गरीब इंसान कहाँ जाएगा? सबको रोजगार मिलेगा, कोई माता बहनें परेशान नहीं होंगी। झूठे अल्फाजों से क्या हिंदुस्तान का विकास हो जाएगा? अभी मैं हूँ, अभी इतने 4 आदमी खड़े हैं, मैं इनसे कहूँ भाई मैं तेरे को 10 लाख दूंगा, 15 लाख दूंगा, रोजगार दूंगा, तो मैं इस वादे पर अटल हो जाऊँगा। पब्लिक को उतने ही गुमराह करा जाए। जो भाजपा सरकार है, कांग्रेस है, कांग्रेस में इतने आदमी कोई परेशान नहीं हुआ, 69 साल राज करके जितना भाजपा ने परेशान कर दिया आदमी को। किस लिए? आदमी जिस तरीके से जी रहा उसको जीना तो राजनीति आप कर रहे हो, आप करते रहो, किसी को कोई ऐतराज नहीं है। किसी भी धर्म के ऊपर, किसी भी मजहब के ऊपर कोई राजनीति नहीं होना चाहिए। हमारा सब लोगों से यही कहना, भाईचारा कायम रहे, गुंडागर्दी राजनेता लोगों की है, इस राजनीति से हमें दूर रहना है,
सब हम लोग मिलजुल के रहते हैं हिंदुस्तान में। हम सब लोग हिंदू भाई और मुसलमान भाई सब एक दूसरे से मिलजुल के रह रहे हैं और सब एक दूसरे से मिल के ही रह रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है कहीं पर भी।
सब एकजुट रहना चाहते हैं। अरे राजनीति तुम कर रहे हो, परेशान हम सब हो रहे हैं।
पर ये बातें क्यों हो रही हैं बताइए आप।
महंगाई देख लो, पेट्रोल डीजल देख लो, लाइट।
बताइए, एक मुस्लिम समाज, एक जो अगर हम धर्म की बात करते हैं, हम जहाँ पर हम हाथ और पैर धोते हैं जाकर के, शंकर जी का मंदिर है और शंकर जी के बाद वहाँ पर हाथ और पैर धोने का क्या औचित्य है उनका? अगर चलिए उनकी जानकारी में नहीं था, अब उनको महसूस हो गया है, पता चल गया, तो उनको इस चीज़ से दूरी बना लेनी चाहिए और हिंदू समाज को उस मंदिर बनाने के लिए आगे बढ़ाना चाहिए, जो है कि मंदिर वहाँ बनना चाहिए।
तो उस पर कोर्ट विचार कर रहा है, तो कोर्ट का
नहीं, कोर्ट विचार करने के साथ साथ मुस्लिम समुदाय को भी हिंदुस्तानी होकर के, हिंदुस्तान के वासी हो जाने के नाते भी उनको आगे बढ़ के हिंदू समाज को उसके सुपुर्द सौंपना चाहिए।
बाबा मिल गए हैं, क्या कहना चाहेंगे?
ये तो अच्छी बात है, वहाँ बाबा मिल गए, वहाँ मंदिर बनना चाहिए।
अच्छा, और मस्जिद के अंदर मिले हैं वो तो।
तो मस्जिद को हटा करके मंदिर बनवाना चाहिए।
बाबा काशी में बाबा मिल गए हैं।
हेलो, जय हिंद।
हाँ बाबा।
बात यह है, जो अगर आप कह रहे हो कि यहाँ बाबा मिल गए, काशी में बाबा मिल गए हैं, अगर जमीन को कहीं पर खोदा जाए वहाँ पत्थर निकलेगा।
अच्छा।
ये जो है सारी बातें हम जनता को क्यों मारे हुए फिर रहे हो? जो हमारी जो गरीब जनता है ये आप सही में लड़ जाएगी और मिट जाएगी। बड़े आदमी का कुछ नहीं, बड़ों के लिए कुछ नहीं और छोटों के लिए दंड। ऐसा मत करो।
अगर वो शिवलिंग होता है तो क्या करना चाहिए?
अब शिवलिंग होता है तो वहाँ मंदिर बनना चाहिए,
अच्छा, मस्जिद तोड़ी जानी चाहिए।
मस्जिद तोड़ी जानी चाहिए या मस्जिद का दूसरी जगह बना देनी चाहिए। हम ये नहीं कह रहे हैं कि मस्जिद तोड़नी चाहिए, मस्जिद कहीं दूसरी जगह बना देनी चाहिए।